नमस्कार, kitchenkiabcd में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ kullu manali की फेमस डिश, हिमाचल की डिश siddu की recipe. तो हम इसे आज विदाउट मोटो के बनाएंगे, बिना इसे जिस डब्बे में हम इसे बनाते हैं उसे मोटो कहते हैं, उसके विदाउट आज हम इसे कढ़ाई में बनाएंगे ताकि ये बनाना जो है सभी के लिए बहुत ज़्यादा इजी हो जाए और हर कोई इसे बना सके। और आज हम इसे बनाएंगे नॉर्मल आटे से, जो हम डेली अपने kitchen में रोटी के लिए यूज़ करते हैं आटा, उसी आटे से हम इसे बनाएंगे। तो इस तरह से हम इसे काटते हैं और छोटे-छोटे पीस में इसे सर्व करते हैं। इस तरह से काट के साथ में हम घी के साथ, चटनी के साथ या अचार के साथ इसे सर्व करते हैं। तो नॉर्मली मुझे जो है पर्सनली ये घी के साथ खाना पसंद है और हमारी साइड में कुल्लू साइड में इसे मोस्टली सभी लोग घी के साथ खाना ही पसंद करते हैं। और आप अगर मार्केट में खाओगे तो आपको इसमें घी, चटनी, अचार सब कुछ मिलेगा। ये विंटर में बनाई जाने वाली एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, यमी और हेल्दी recipe है, हेल्दी recipe है जिसे हम आज बनाएंगे। मैं इसकी recipe आपके साथ आज शेयर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। उससे पहले मेरी बेटी का एक छोटा सा रिव्यू। तो देखिए ये siddu खा रही है और इसका रिएक्शन आप देख सकते हैं। इसे siddu जो है बहुत ज़्यादा पसंद आई। काफ़ी देर से बोलती हूँ मम्मा कब बनेंगे कब बनेंगे, अब ये कह रही बहुत टेस्टी बने हैं। तो चलिए हम बनाते हैं siddu. Siddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नॉर्मली आटे का यूज़ किया। ये दो cup आटा है जो हम डेली घर में यूज़ करते हैं, गेहूं का आटा है। अब इसमें डालेंगे हम नमक, ajwain और आधे चम्मच से, छोटी चम्मच है उससे भी, आधे चम्मच से भी हल्का सा कम डालेंगे इसमें yest. सभी ingredients को एक बार हम हाथ से सूखे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें गुनगुना पानी डालेंगे और इसे अच्छे से एक बिल्कुल सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। जैसा डो हम नॉर्मली रोटी के लिए बनाते हैं, चपाती के लिए, वैसा ही डो बनाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट डो। और अब इसे ढक के हम चार से पाँच घंटे के लिए किसी ब्लैंकेट के या किसी क्विल्ट में रख देंगे ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए। तो तब तक हम बनाते हैं मसाला स्टफिंग। तो इसमें मैं आज यूज़ करूँगी तिल। ये है खाने वाले सफ़ेद तिल, जिसे हम धुले हुए तिल भी कहते हैं। अगर आपने दूसरे तिल लिए तो एक बार उसे बॉईल करें, अदरवाइज़ आपके siddu जो है वो कड़वे बनेंगे। इसलिए मैंने इसमें धुले हुए तिल का यूज़ किया। साथ में लिए khas khas पॉपी सीड, पोस्त, साथ में लिया इसमें अखरोट, walnut, दस से पंद्रह अखरोट हैं, पचास ग्राम यहाँ पे तिल है और पचास ग्राम ही यहाँ पे पोस्त का दाना है। तो इन सबको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। जब हम इसे ग्राइंड करेंगे तो इसमें हम बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे, इसे इसी तरह से पीस लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है और ये अच्छे से पीस के तैयार हो चुका है। ये ईज़िली पीस जाता है, इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसे अब बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में निकालने के बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, एक मुट्ठी धनिया जिसे मैंने अच्छे से साफ़ करके धो के इसमें डाल दिया। साथ में डालेंगे हल्के से मसाले, जीरा, धनिया और नमक। इसमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे मिक्सचर के साथ मसालों को, धनिया को और मिक्सचर को। अब हम कर लेंगे अपना आटा सेट जो हमने करने फर्मेंट करने के लिए रखा था, उसे एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए आटा जो है वो अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। चार से पाँच घंटे मैंने इसे क्विल्ट के अंदर रखा था। आजकल सर्दी ज़्यादा है तो इस तरह से ये फर्मेंट हो चुका है। अब इस तरह से लोई बनाएँगे। आप अपने अनुसार थोड़ी बड़ी या छोटी लोई कर सकते हैं, जिस साइज़ के आपको siddu चाहिए। मैं इसे मोटो में ना बना, नहीं बना रही हूँ, आज कढ़ाई में बना रही हूँ, इसलिए मैं इसे हल्का सा छोटा बनाऊँगी आज। इस तरह से, जिस तरह से हम परांठे के लिए पूरी तैयार करते हैं हाथ में, सेम उस तरह से इसकी पूरी तैयार करेंगे। और जो बीच वाला पार्ट है वो हल्का सा मोटा रह जाएगा, तो हाथ से एक या दो बार इसे बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से इसे इस तरह से हम चलाएँगे तो ये एक बराबर से पूरी पूरी बन जाएगी। जो ये पूरी है, इसके जो थिकनेस है वो काफ़ी ज़्यादा रखनी है। देखिए मैं आपको इसकी थिकनेस दिखाती हूँ, ये देखिए, तो हमने इतनी मोटी सी एक रोटी बना के छोटी सी तैयार करनी है। अब इसमें फिलिंग भर देंगे अच्छे से और इसे इस तरह से हम बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद जिस तरह से हम गुजिया में डिज़ाइन बनाते हैं उस तरह से डिज़ाइन बनाएँगे। अदरवाइज़ आप इसे इस तरह से भी बंद करके स्टीम करेंगे तो ये मसाला बाहर नहीं निकलेगा। तो देखिए हमारा एक siddu जो है वो बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए, तो मैंने तीन से चार siddu बना ली थी। तब तक पानी भी कढ़ाई में गर्म करने के लिए रख लिया था। इसमें रखा है मैंने नीचे एक बर्तन स्टैंड, उसके ऊपर रखी है एक प्लेट, जो इडली स्टैंड होता है वो। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बर्तन स्टैंड के ऊपर एक रख सकते हैं प्लेट, नॉर्मली जो प्लेट होती है तो उसमें भी आपके siddu बन के तैयार होंगे। एक बार इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि siddu जो है वो नीचे ना चिपके। तो मैंने इसमें अब तीन siddu डाल दी और इसे अब हम बंद करके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। फुल फ्लेम में हम इसे पकाएंगे तो आठ से दस मिनट इसमें लगेंगे पूरे। तो चलिए तब तक हम एक और वो देखते हैं किस तरह से हम siddu बना सकते हैं। अगर आपसे हाथ से नहीं बनेगा तो आप इसे बेलन की हेल्प से भी कर सकते हैं। हल्का सा सूखा आटा लगाएंगे एक लोई में, बिल्कुल थोड़ा सा इसे इस तरह से हाथ में घुमाएंगे और फिर हम इसे बेलन से चला लेंगे। जब बेलन चलाएंगे तो हाथ बिल्कुल सॉफ्ट रखेंगे और सॉफ्ट हाथ से हम इसे बनाएंगे। जो ये हम बनाएंगे पूरी वो हल्की सी मोटी रखेंगे। मैंने आपको इसकी थिकनेस पहले भी दिखाई थी। अब इस तरह से स्टफिंग जो उसे पूरे में अच्छे से फैला देंगे और एक सिरे से उठा के इसे इस तरह से प्रेस करेंगे और जो फिंगर टिप्स होती हैं आगे की उसे इस तरह से हम अब बंद कर लेंगे। तो देखिए ये जो siddu है ये बन के तैयार हो चुका है। आप इस तरह से भी इसे बना सकते हैं। इसकी शेप भी अच्छी आ चुकी है देखिए। और जो बीच वाला पार्ट होता है उसमें इसे प्रेस नहीं करते हैं, उसे इसी तरह से रखते हैं, तभी ये यहाँ से बीच से जो है थोड़ा सा फूलेगा, मतलब स्टीम जब करेंगे तो ये इस शेप में आएगा। तो देखिए जो हमने पहले siddu रखे थे उसमें अच्छे से स्टीम बन चुकी है और ये सात मिनट हो चुके हैं। इसके बाद हम इसे एक बार अब चेक करेंगे। तो पहले जो फ्लेम है उसे कम करेंगे, लो करेंगे, उसके बाद अब हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए siddu जो है वो बन के तैयार हो चुके हैं। सात मिनट में ये जो siddu है ये बन के तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें इनसे निकाल लेंगे। आप इसे टोंग की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। थोड़ी सावधानी से निकालें और जो फ्लेम थी उसे भी एक बार कम कर लें, अदरवाइज़ जो स्टीम है वो बहुत ज़्यादा होती है और वो हाथ भी जल सकता है। तो इसे सावधानी से निकालें। अब तो इसमें बैक साइड से देखिए इडली स्टैंड की जो शेप थी वो आ चुकी है और हमारे siddu जो है वो बन के तैयार हो चुके हैं। तो इतने से मटेरियल से और आटे से मेरे नौ से दस siddu बन के तैयार हो चुके हैं। आप भी एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और अपने जो कमेंट्स हैं वो मेरे साथ शेयर करें। ये recipe बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और सर्दियों में ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल भी होती है। तो इसमें हमने नट्स का यूज़ किया और इसे हमने विदाउट फ्राई किए बनाया, इसमें तेल का यूज़ नहीं किया, इसलिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी recipe है। तो एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें।
मम्मा यम्मी है। मम्मा यम्मी है।